उतरप्रदेश की जनपर संभल में विकास खंड असमोली की गाउट टांडा कोठी रोड पर इट भट्टे पर डाल रहे मिट्टी वाले डंपर में हाई टैंशन विद्धुत लाइन के पांच खंबा को तोड़कर दंपती को खायल कर दिया दरसल संभल असमोली शेतर के गाउट टांडा कोठी ओबरी मार्ग पर इट भट्टे पर मिट्टी डाल कर जा रहे डंपर ने हाई टैंशन लाइटों के तारों को तोड़ते हुए पांच खंबे छतिक रस्त कर दिये हैं वहीं एक खंबा टंडा कोठी मार्ग पर जा रहे बैक सवार पति पतनी अतबरी निवासे फुल सिंग की बैक पर गिर गया जिससे उनकी बैक टूड गई और उनके भी गंभीर चोटाई हैं अतौरी निवासे फुल सिंग ने बताया है कि हम दोनों पती-पत्मी मनोटा के बाजार करने के लिए जा रहे थे जब हब टांडा मार्ग रोशिन सिंग समार्ग डिगरी कॉलिज पर पहुँझे तो मिट्टी डाल कर जा रहे डंपर में हाई टेंशन लाइट के तारफा से हुए थे और हम डंपर चालक शमसाद को आवाज से रहे थे लेकिन उसने कोई आवाज नहीं सुनी और वह डंपर को स्पीर से दोड़ा रहा था जैसे ही डंपर थोड़ी दूर चला तो हाई टेंशन लाइट के खंबे और तार तूटने लगे जिससे कि एक खंबा हमारी बाइक के ऊपर गिरा है और हमारी बाइक तूट गई हमारी भी काफी चोटे आई हैं जब इसकी जानकारी डंपर चालक शमसाद पाकबड़ा अनिवासी से की गई तो उन्होंने बताये कि चार-पांच दिन में से भटे पर डंपर में मिट्टी लाड़ कर डाल रहा हूं जिससे कि आज मैं भटे पर मिट्टी डाल कर और लेने जा रहा था तो मुझे डंपर कंप्रेशन नीचे करना याद नहीं रहा जिससे कि कहें रोड पर गुजर रही हाई टेंशन लाइन में फंस गया वतार के साथ साथ पांच खंबे तूट गए जिसमें एक खंबा बाइक चालक की बाइक पर गिरा है और वह बाइक छतिक रस्त हो गई संजीव कुमार प्रथम टेवी नियूज इंडिया जनपल संभल उतर परदेश मैंने जो शड़क की रोष करी मोटसाइगी ला रही थी मैं इधर को देखके और मोटसाइगी बाले गवाद देल लागा एक बन्नी कभी जाए तेज आरी होगा है मैं अपनी गाड़े के निगाली तो तार जा जाए लखा लिए डंपर में अब यहां आदाकर माना रोख लिया हो इसालिक जाला रोड़ी जाला खताम इस सब्सक्राइब को जबन तोड़ जाली आगो कर लो नाने जो गेर निग्याला गाड़ी का तो गाड़ी वहां पहु हुआ